ये तस्वीरे राश्चपती भवन में मोधी मंद्री मंदल के शपत ग्रण समारों की है पीएम मोधी ने जोती राधिते सिंध्या को भी कॉंग्रेस छोड़ कर बीजेपी में आने की नाम की तोर पर नागरी कुड़ेन मंद्री बनाया है जोती राधिते सिंध्या ने भी अपनी मोधी भक्ती को पूरी निस्ठा के साथ निभाया और शपत लेने के बाद राश्चपती रामनात कोविन को धनेवाद करने की बजाए सीधे पीएम मोधी के सामने नतमस्तक हो गए जबकि प्रोटोकोल के हिसाब से राश्चपती सबसे बड़े समयधानिक पदपरासीन है और शपत के बाद सबसे पहले उन्हें अभिवादन पेश किया जाता है मैं जोतिरादित्य मादवराव संधिया ईश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्तापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची शद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का शद्धा पूर्वक और शुद अंतकरण से निर्वाँ करूंगा तता मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियायत करूंगा मैं जोतिरादित्य मादवराव संद्य इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में मैं अपने करतवियों के समयुक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा बहुत बजाई पर मंत्री पत देने वाले पिये मोदी के सामने जुकना ज्यादा सही लगा होगा बाद में गलती का एसास होने के बाद सिंधिया राश्टपति को शुक्रिया कहने आए अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या मंत्री बन चुके सिंधिया देश के सबसे बड़े सम्वधानिक पत पर बैठे विक्ति का सम्मान तक करना नहीं जानते आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट के से ये ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें साथ ही हमारे चैनल को भी ज़रूर सबस्क्राइब करें वीरो रिपोर्ट दे निउस वीक